नमस्कार दोस्तों मैं सूरज तुआड़ा स्वागत करदांजी तुआड़े अपने यूट्यूब चैनल इट्स जी की गुजी ते दोस्तों आज दी इस वीडियो चापां एंटिटी टीचर यानि की नर्सरी टीचर परती 2021 दे लई एंटिटी दे सलेबस अंसार त्यार किता होया मोग टेस्ट हल करांगे हाँजी एस मोग टेस्ट विच हरे कोशन नूँ सलेबस मुताबिक सेट किता हो है एस टेस्टों तो हाँणू एक आइडिया जा मिल जावेगा कि पेपर किस तरह दा आवेगा उमीद करदा हाँजी तुसी एस वीडियो नूँ पूरा ते त्यानाल वेखोंगे नाले आज़ दे एस मोग टेस्ट दी पीडियव तुसी साधे टेलेग्राम चेनल तो डाउलोड कर सकते हो टेलेग्राम चेनल दा लिंक तो आणू एस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बोक्स वीच मिल जावेगा हंजी स्टार्ट कर देयां जी आज़ दी वीडियो नू हंजी स्टार्ट कर देयां जी फर्स्ट कोशन तो फर्स्ट कोशन आपना करेंट फेर्टों हेगा जी दो हजार उन्नी विच पोतिक विज्ञान दे खेतर विच नोबल पुर्चकार किसनों दिता गया हांजी फ्रेंट 2019 विच पोतिक विज्ञान दे शेत्र विच तेने विज्ञान कानू नोबल पूर्चकार देता गया सी जैंस, पेबल्स, मिशेल, मेयर ते डीडियर के वेंजोर ता एस कोशन दा ओप्शन नंबर डी अपना कोरेक्ट हो जान दाजी उप्रोक्त सारे हांजी फ्रेंट 2019 ते 2020 दे जिन्ने वी नोबल पूर्चकार विज्ञान ने ओना नू अपाँ एक ट्रिक दे नाल याद गिता होया है जिन्नावी साथ्या ने ओ ट्रिक वाली वीडियो नई वेखी ता ओ वीडियो तो आनू एस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बोक्स वीच मिल जेगी ओत्ते जाके तुसे ओ वीडियो जुरूर वेक्णी है ओस वीडियो नू वेक्ण नाल तो आनू दोहजार उन्नी ते दोहजार वीडे नोबल पुर्शकार विजेता बड़े ही असानी नाल याद हो जानगे चल दे आजी नेक्स्ट कोशन वाल हंजी अपना नेक्स्ट कोशन दिता हो है पाणी पद्दी पहली लड़ाई विच जेतू कोण रहा च्यार ओप्शन ने फर्स्ट एगा जी इब्राहिम लोग दी सेकेंड ओप्शन है गया दोल्त खान लोग दी थर्ड एगा जी आलम खान लोग दी ते फोर्थ एगा जी बाबर हंजी पाणी पद्धी पहली लड़ाई दी गल करिये ता पाणी पद्धी पहली लड़ाई 21 अप्रेल 1526 होई सी एक किंदे विचकार होई सी जी एह होई सी जी बाबर अते इब्राहिम लोदी विचकार इब्राहिम लोदी विचकार ये लड़ाई होई सी जी सी बाबर जेत्तु रेहा सी ते पाणी पद्धी दुजी लड़ाई दी गल करिये ता दुजी लड़ाई 5 नवंबर 1525 विच होई सी ए होई सी जी समराट हेम चंद हेम चंद जिन्नों हेम मूवी केहा जांद है अते अकबर विचकार पाणी पद्धी दुजी लड़ाई विच जड़ जेत्तु रेहासी ओर रेहासी जी अकबर ते तिजी लड़ाई दी गल करिये ता पाणी पद्धी तिजी लड़ाई होई सी जी 14 जनवरी 1781 विच ये लड़ाई होई सी जी मराठा समराज अते एहमद शा अबदाली विचकार एस लड़ाई विच एहमद शा अबदाली दी जित होई सी फिर तो रिपीट करते ने आपाणी पद्धी पहले लड़ाई कदो होई सी 21 अप्रेल 1526 विच ए लड़ाई बाबर अते इब्राहें लोधी विचकार होई सी जिस विच बाबर जेत्तुर्या सी पाणिपद्धी दुजी लड़ाई 5 नवंबर 1526 चुपंजा विच होई सी जेडिकी हेम चंद हेमू अते अकबर विचकार होई सी एस विच अकबर जेत्त अब्दाली विच का, S विच M अब्दाली जेतु रियासी, ता कोशन दिता हो है, पाणी पदी पहले लड़ाई विच जेतु कोण रिया, ता पाणी पदी पहले लिड़ाई विच जेतु रियासी और रियासी बापर, ता एस कोशन दा, option number D अपना correct हो जाता है, चल दें हाज हम जी नेक्स्ट कोशिण वाल रुगा अ की यंज अपना नेक्स्ट कोशिण देता है question number 10. पारुद दी उत्तरतों दक्षिं तक दी लम्बाई किन्नी है और जी पारँदा जड़ी उत्तरतों लेके दख्षिं तक पूरवतों पच्चिम तक दी लंबाई ता ओ है किया जी उनती सो तेती किलो मिटर इस तो लावा जेकर पूच्छा जावे कि पारदी स्थल सिमा किनी है ता स्थल सिमा है गिया जी 15,200 किलो मिटर इस ते जेकर साटकों पूच्छा जावे कि पारद्दा कुल खेत्रफल किनना है गाया ता ए है गा जी 22,07,238 वरग किलो मिटरゥ फिर्थूर फीट करते है जी पारदी उत्तरतों दखन तक दिला मबाई किनी है गिया चल दें जी नेक्स्ट कोशन वाल हंजी अपना नेक्स्ट कोशन हेंगाया कोशन नमबर चार पार्ति सविदान दे किस पाग नूँ उसदी आत्मा कहा जान्द है चार उप्षन है फर्स्ट हेंगा जी मोलिक अधिकार सेकिंड हेंगा जी राजदे निती निर्धेशक थार्ड ओक्षन हैगा प्रस्तावना ते फोर्ट हैगा जी एनना विचों कोई दी पार्ती सवधान दे किस पाग नूँ उस दी आत्मा कहाजान द है ता ओ कहाजान दा जी प्रस्तावना नूँ जिसनू प्रियंबल भी कहाजान द है हांजी तुसी एक डेट याद रखनी है 13 दिसंबर 1904 हांजी 13 दिसंबर 1904 विच की होया सी जवाहर लाल नेरुजी ने पार्ती सविदांसवा विच अबजेक्टिव रेजुलूशन पेश किता सी अबजेक्टिव रेजुलूशन पेश किता सी एसदे अधार्ती ही प्रस्तावनाद जडा गठन किता ग्या सी प्रस्तावनान सविदांदी कुञी वी क्या हाज़न दै हांजी 11 देनालई एक कोशन होर पण सकता है की डौक्टर बी यार अम्भेतकर जिनानован सविदांदा पीता के याल जा़न दै कि डॉक्टर बी आर्र अम्मेत्कर जी ने पार्टी सविदान दे किस पाग नू उस्टी आत्मा जा उसदा दिल केहा सी ता ओ पाग 32 सी चल्दे आजी नेक्स्ट कॉशन वाल अन्जी अपना नेक्स्ट कोशन आगा है सफेद क्रांथी किस नाल समंदित है हैंजी सफेद करांती नो operation flood V के हाजान्द है हैंजी सफेद करांती जड़ी समद्धेते गिया है ओ दुधनार समद्धेते गिया है ऐस दा option number C अपना correct हो जावेगा हैंजी ए करांती कदों IC 13 January 1970 13 January 1970 नो A करांती IC ते कोशन पुछलिया जाँदा है कि सफेद करांती दे जनक किसनू के हाँदा है ता इस दे जनक ने V Korean V Korean नो S दा जनक के हाँदा है इस तो लावा जेकर पुछलिया जावे कि हरी करांती किसना अल समनी दे ता इस दा option अपना B Correct हो जाणा सी हरी क्रांती दी जेकर गल करिए ता हरी क्रांती दे जनक किसनों के हजान्द है जेकर आपा विशब चे गल करिए ता विशब दे जनक के हजान्द जी नौर्मन बोरलांग नू नौर्मन बोरलांग नू इस दा जनक के हजान्द है जेकर आपां इंडिया दी गाल करिए कि इंडिया विच हरी करांती दे जनक किसनू के आजानदा है ता O के हाजानद जी C. सुपरमन्यम सुपरमन्यम नू हरी करांती दे जनक के हाजानदा है चल दे हांजी next question वाल कुनेयन किस तों प्राप्त हुन दी है चार option नहीं first निम्म दे रुखतों सेकेंड ओप्षन एगाए माईकम दे रुखतों ती fourth एगाए सिनकोन दे रुखतों हांजी कुनेयन एक उशद्धी हुंदी है एस सिनकोना दे रुखतों प्राप्थ हुंदी है यानि कि सिनकोना दे रुखती चालतों सनु ए प्राप्थ हुंदी है एस नो अपा दर्द निवारक दे लई ऊणिछी मलेरिया दे लई ते इस्तों इलावा सुजन नों ठी कर दे लई वी यूज tv कर देया हां हंजी कुनेय जड़ी हुंदिया है यह सिनकोणा दे रुखतों प्राप्त हुंदिया है workflows 4 तों प्राप्त हुंदिया है चल दें हाझी next लेर्ट वंद थर्ड ओप्षन है कजी थॉम्सन ते फोर्थ है कजी नूटन अजी एस तों पहला आपा जान देया कि संसार विच कोई वी पदार्थ छोटे छोटे एटम नाल मिलके बढ़े हुंद है संसार विच कोई वी पदार्थ छोटे छोटे एटम नाल मिलके बढ़े हुन्दा है अपा एक एटम दी एकजापकन ले ले लेंदे है एटम दे सेंटर विच न्यूट्रोन दे प्रोटोन हुन्देने न्यूट्रोन दे कोई चार्ज नहीं हुन्दा कोई चार्ज नहीं हुन्दा ते प्रोटोन दे प्लस दा चार्ज होंदा है यानि की तन दा चार्ज होंदा है ते इस दे इर्द गिर्द इलेक्ट्रोन मूव कर दे हम जिनना ते माइनस दा चार्ज होंदा है यानि की रिन चार्ज होंदा है कोशन पूचले आजानदा है कि इलेक्ट्रोन दी खोज कि नेकिती सी, प्रोट्रोन दी खोज कि नेकिती सी, ते न्यूट्रोन दी खोज कि नेकिती सी इस दे लिए आपा एक ट्रिक बनाया हो है, इट पर नाच इस ट्रिक नाल आपानू तिन्नो याद हो जा देने की इलेक्ट्रोन दी खोज की नेकिती, प्रोटोन दी की नेकिती, ते न्यूट्रोन दी की नेकिती हम जी फ्रस्ट वर्ड एंगा है ed रहतों प्रोटोन टे रहतों रधरफोर्ड ओप्शन ने 1 पर्स टेगा शी ट्रीक अमल, 2 लाक्टिक अमल 3 रडेगा असित्रीक अमल। टेवल लास। अंट्ष आशेPress 2 विच लाक्टिक अमल पाचा जाना ए। option number B एस question दा पना correct हो जानदा है जेकर पुछा जावे कि 222 दही केड़े बेक्टीरिया नाल बनता है ता ओ लेक्टिक लेक्टो बैसें एस तो लावा सीट्रिक अमल एक जड़े ओ खट्टे फ़लां वीच पाया जानदा है सीट्रिक अमल एक जड़ा खट्टे फ़लां वीच पाया जानदा है चल दिया जी next question वाल हंजी आपना next question हेगा है question number 9 मनुख्य लहू दा pH मान किन्ना होंदा है 4 option है first हेगा जी 7.2 second option हेगा 7.4 third देता जी 7.0 ते fourth हेगा जी 6.4 हंजी मनुख्य लहू दा pH मान किन्ना होंदा जी 7.4 S question दा option number B अपना correct हो जाँदा है जेकर पुछा जावे कि स्मुद्री पाणी दा pH मान किन्ना होंदा है ता ओ होंदा जी 8.4 इसतों अलावा सड़े हंजू दा हंजू दा जड़ा pH मान होंदा है ओ होंदा जी 7.4 यानिकि मनुख्य लहू दे बराबरी होंदा है इसतों अलावा निम्बू दे रस्दी गल करिए ता इस दा pH मान होंदा जी 2.2 तों लेके 2.4 इसतों अलावा मनुख्य लार जी जेकर गल करिए मनुख्य लार ता मनुख्य लार दा pH मान होंदा जी छे पोइंट पांच तों लेके 7.5 इसतों अलावा मनुख्य मुथ्य जेकर गल करिए ता इस दा pH मान होंदा जी 4.8 तों लेके 8.4 ते शुद्ध पाणि दा pH मान होंदा जी 7 फिल्टों रिपीट करते निया मनुख्य लाहू दा pH मान होंदा जी 7.4 इसतों अलावा समुंत्री पाणि दा होंदा जी 8.4 हंजू दा होंदा जी 7.4 निंबु दे रस दा pH मान होंदा जी 2.2 तों लेके 2.4 तिकन इस तो इलावा मनुख़्ी लार दा हुंदा जी 6.5 तों 7.5 तक इस तो इलावा मनुख़्ी मुत्र दा हुंदा जी 4.800 लेके 8.4 तक चल दिया जी next question वाल हंजी अपना next question दिता है question number 10 सविदान सबादा पहला अधिवेशन कि थे होया चार ओप्शन दिती होया ने फर्स्ट तेगा जी बंबई सेकेंड ओप्शन हेगा कलकत्ता थर्ड ओप्शन हेगा जी दिल्ली ते फोर्थ हेगा लाहूर हंजी सविदान सबादा पहला चार दिसम्बर्तों लेके 9 दिसम्बर तक चल्याँ सी थे एग अधिवेशन होया सी दिल्ली विच जेकर पुछो जावे कि दिल्ली विच किते होया थे यह होया सी conTER 사en नंद सिना एना नू एस कमेटी दा एस थाई एस थाई अध्यक्ष चुणेया गया सी एस्तो बाद एस दी जड़ी सेकिंड मीटिंग होई सी ओ होई सी जी 15 नमबर तो लेके 17 अक्तूबर तक पंदरा नमबर तो लेके 17 अक्तूबर तक यस दी सेकिंड मीटिंग जा फिर सेकिंड अध्यशन आपा कह सक देया होई सी एस विच की होई सी एक डेट हेगे जी 11 दिसंबर 11 दिसंबर 19 चाणे 11 दिसंबर 19 चाणे नू एस अध्यशन दा जड़ा स्थाई मेंबर चुणेया गया सी ओ चुणेया गया सी डॉक्टर राजिंदर परसाध फिर दोर पीट करदेना जी सविदान सबा दा पहला अध्यश किते होया सी कांसिल चेमबर पुस्तकाले पवन विच होया सी कदों स्टार्ट होया सी चार दिसंबर तोलेकी 9 दिसंबर 19 चाणी तक इस्तो बाद ऐस विच की होया सी डॉक्टर सचिताना सिना नू एस दा एस थाई अध्याक्ष चुणेया गया सी एस्तो बाद सेकिंड इंदर परसाद नू एस दा स्थाई मुखी चुणेया गया थी चल द्यां जी नेक्स्ट कोशन वन हंजी नेक्स्ट कोशन दिता है कोशन नमबर ग्यारा सिक्क तरम दा संस्तापक कोण सी चार ओप्शन ने फर्स्ट हेगा जी गूरू हर गोविंद जी सेकेंड ओप्शन हेगा गुरू अर्जन देव जी थार्ड ओप्शन हेगा जी गुरू अंगत देव जी ते फोर्ट हेगा गुरू नानक देव जी हंजी सिक्क तरम दा संस्तापक कोण हेगा जी गुरू नानक देव जी गुरू नानक देव जी ता जनम महात्मा गांधी नू राष्ट्र पिता केहासे जी सुभास चंदर बोस ने। एस कोशन दा ओप्षन नंबर फर्स्ट आपना कोरेक्टो जान दा है। एस तो एलावा महत्मा गांधी जीनू महात्मा दी उपादी दित्ती सी रविंदर नार टेगोर जीने ते महात्मा गांधी जीने रविंदर नार टेगोर जीनू उपादी दित्ती सी गुरु देव दी। फिर तो रिपीट कर देनेया महात्मा गांधी जी नू राष्ट्र पिता केहासी जी सुबाह चंदर बोस ने इस तो इलावा महात्मा गांधी जी नू महात्मा केहासी रविंदर नार टेगोर जी ने ते रविंतर ना टे गोर जी नू गुरुदेव कहा सी महात्मा गान्दी जी ते बीयार अम्वेदकर नू सविदान दा पिता कहा जांगाई चल दे आजी नेक्स्ट कोशन वाल हंजी अपना नेक्स्ट कोशन दिताओ है एपी कल्चर दा समंध किस नाला चार उप्षन है फुलान दी खेती, सेकेंड उप्षन है गाजी मदू मक्की पालन थर्ड है गाजी मच्ची पालन ते फोर थे गाए कैंचवा पालन हंजी एपी कल्चर दा समंध है गाजी मदू मक्की पालन इस कोशन दा, option number B अपना correct होचन दा है, इस तो लावा option number A दिता है, फुलान दी खेती, ता A समन्दी थेगा जी, इत्थो लोजी ना जी सी विच आप फुलान दी खेती दी, स्टड़ी कर देया, उसनों के है जान्दा है, इत्थो लोजी, मच्छी पालन दी जेकर कल करिये, तैसनों के है जान्दा है, पीसी कल्चर चल देयां जी, next question 1 हंजी अपना next question दिता है, question number 14, विश्व एड्स दिवस कदो मनाया जान्दा है, चार ओप्शन ने, फर्स्ट है गाजी, एक जनवरी, सेकेंड ओप्शन ने गाए, एक दिसम्बर, थर्ड ओप्शन दिता है, बाई एप्रेल, ते फोर्थ है गाए, 14 दिसम्बर, हंजी विश दिवस दि थीम की सीजी, ending the HIV AIDS, ending the HIV AIDS, epidemic, re-silence, and impact, एवि तुसी याद रखनी है, फिर तो रिपीट कर देन्या, दो हजार वी दी विश्यव एड्स दिवस दि थीम की सीजी, ending the HIV AIDS, epidemic, re-silence, and impact, इस्तो इलावा, ओप्शन नंबर सी वेकिए, बाई अप्रेल, ता बाई अप्रेल नो अर्थ डे बनाया जान्दे, अर्थ डे प्रित्वी दिवस बनाया जान्दे, इस्तो इलावा, ओप्श डे बनाया जान्दे, नेशनल, एनर्जी, कन्वर्शेशन, डे, चल दे हांजी, next question one, हांजी, question number 15 दिता हुए है, गितांजली किताब किसने लिखी सी, चार ओप्शने, रविंदर नाटे गोर, सुभास चंदर बोश, महात्मा गांधी, ते, ओप्शन डी हैगा जी, एनना हांजी, गितांजली किताब जेडी लिखी सी, ओ लिखी सी, रविंदर नाटे गोर जीने, एस question दा, option number A अपना, correct हो जान्दा है, next question वाल चल दे हां, हांजी, हुण आपना, reasoning दा पार्ट, स्टार्ट हो जान्दा जी, उत्ते आपां, 15 question, current affair, GK, GS, ना related कित्ते सी, हुण हांजी, हेटा दिती, सीरीज नो ते आनाल वेखो, ते अगला number 10 हो, हांजी, एस सीरीज नो अपना ते आनाल वेखना है, ते next number की आवेगा, वो अपना 10 नहीं, हांजी, फर्स देता है, छत्ती, चोंती, तीस, अठाई, ते चोवी, पहला एन्ना दोहां वीच, डिफरेंस दोह दा, इस तो बाद, चोंती ते ती विच डिफरेंस हेगा जी, माइनस चार दा, ती ते ठाई विच हेगा जी, माइनस दोह दा, ते फिर अठाई ते चोवी विच हेगा जी, माइनस चार दा, ता वेखो जी, की सीरीज चल रही है, माइनस दो, माइनस चार, फिर माइनस 2 ते मैनस 4 हुण की आवेगगे जी मैनस 2 ता 4 yi मैनस 2 किन आवेगा 2 ता एस कोशन ता ओप्छन नूंबर फर्स्ट अपना कुरेक्ट हो जावेगा फिर तोiran repeat कर देन्या त्या आणा लुगो जी 6 yi 2 किन आ हो गया 4 yi 4 yi 4 yi माइनस 4 किता 3 3 विचों फिर 2 माइनस किता 8 3 अठाई विचों फिर माइनस 4 किता 4 तो हुण आपा माइनस 2 करना है 4 विचों माइनस 2 करांगे by option number first अपना correct हो जावेगा next question वाल चाल दिया next question question number 17 दिता है राम शाम ते नेहां दी उमर्दा खुल जोड किना है recruit anç अठाउं देता हुए तो दस्तों तिन साल पहला उना दी उमर्दा खुल जोड किना ऐ जी राम प्लस शाम तिन नेहा यना दी उमर्दा कुल जोड आ पिना देता है प्रेजेट विच तो आपनस किता है ता दस्तो 3 साल पहला ऊना दी उम्र धा जोडवrd किन्ना सिंसी अपना दसना है 3 साल पहला तो वेकूत रामस भी 3 साल पहला 3 साल छोटा होगा-10 माइनश है याम भी 3 साल छोटा होगा जोड़ी होगे-10 ते 106 जोड़ी होगा ता option number A अपना correct हो जावेगा, जेकर आपनों पुछा जावे कि 10 साल बाद उना दी उमर दा जोड किन्ना होएगा, ता आपना तेन तेन जोड देना है, राम भी 10 साल वड़ा हो जावेगा, शाम भी 10 साल वड़ा हो जावेगा, ते नेहा भी 10 साल वड़ी हो जावेगा, तेन आपना अंसर आना सी जेकर पुछा जावे कि 10 साल बाद उना दी उमर दा जोड किन्ना होएगा, पर आपना की पुछा गया जी, 10 साल पहला, ता तेन साल पहला, 9 माइनस करना है, किन्ना होगया, 71, ता option number first आपना correct हो जावेगा, चल दियां next question वाल, आपना correct हो जावेगा, जेकर आपना एस इमेज नूँ शीशे विच वेखांगे, ता इस दी केड़ी इमेज बनेगी, जी, option number D, जीड़ा अपना correct हो जावेगा, चल दियां next question वाल, हंजी question number उन्हीं दिता हुए है, A, B, D, पेण है, C, D, दा पाई है, जेकर D, A, D, पेण है, ता B, D, दे नाल किस तरह समन दिता है, question नूँ हल करते हैं, कि दिता है, A, B, D, पेण है, A, B, D, पेण है, उन्हों पेण दिता है, आपाई थे, minus दा symbol यूज करांगे, उस्तो बाद किता है, C, D, दा पाई है, ता इसनाल कोई एकवरी रिलेट नहीं हो रहा, ता next किता है, जेकर D, A, दी पेण है, जी, D, A, दी पेण है, ता इते, D, V, जड़ी A, दी पेण है, एस्ते उत्ते ही भी आपा, minus दा symbol लावाँगे, उस्तो बाद किता है, हाँ, हुण वेक देया, C, D, दा पाई है, C, D, दा पाई है, ता इते, C है जड़ा, ओ, D, दा पाई है, एस्ते उपर आपा, plus दा symbol पनावाँगे, ता की देता है, जी, B, D, नाल, किस तरह समन देता है, वने, V, दा अपाँ, रिलेशन दसना है, ता बी दा हले आपानू, इस statement दे नाल, कोई भी पता निचलिया, कि ओ, मुंड़ा है, जा, कुड़ी, ता option वेक देया, फर्स देता है, पाई, सेकेंड ओप्शन देगा, जी, पाई जा पैण, option number C है, पैण, ते फोर्स देजी, नन ओफ दीज, ता एस question दा, option number B अपना, कुरेक्ट हो जावेगा, कि पाई जा पैण, इनना दौआ विचो एक हो सकता है, फिर तो repeat कर देता है, question हैगा, जी, A, B दी पैण है, ता वेको, A जड़ी, B दी पैण है, पैण जेकर, D, A दी पैण है, ता देखो, D, A दी पैण है, ता, D, V, S, दी पैण है था, उस्ते, माइनस दा, निशान आपा देता है, उने, A clear हो जावेगा, C, D, दा, पाई है, ता, C, जड़ा, D, दा, पाई है, SD होते हैं आपां प्लस दार निशान देता है उस्तों बाद देता है कि B, D दे नाल किस तरहां समन देता है ताम B, D दे नाल SD पेंड वी हो सकते है B थे पाई भी हो सकता है ऐसले है आपां option number B टिक किता है पेंड चांपाई चल दें हांजी next question वाल question number V दिता है head दिती series नूँ पूरा करो एस series नूँ आपां त्यानाल वेकना है कि question mark दिता हां ते केड़ी series आवेगी केड़ी diagram आवेगी तब वेकदियां पहला एना दोनों वेकदियां की एना वेची की difference है जी आप दुसी वेको की पहला डोट इत्थे सी और एत्थे आगी यानि की उना ने एक खाना चड़ देता एक खाना चड़ के next विच आगी उस्तो बाद दूजी ते तीजी diagram वेकदियां की पहला इत्थे सी उस्तो बाद इनने किने खाने चड़ एक ते दो 0, दो खाने चड़ के इत्थे आगी उस्तो बाद इसने तेन खाने चड़ के वेकदिया उप्षण विच केड़ा सही है do option B अपना correct हो जावेगा यानि की आज जहीड़ी डोटेगी है आएक यक खाना चड़ के अग्गे चल्द ग्या रहे है दो प्रेजन जा़ो चल ज़ारे चल्द हाधार ओप्शन घ्राइव श्राइच्ट पॉले पुलुन चल्द आजिरा सी अपनी नतर्धील किरटे च्रों करू Marcus ए बोक्स दितता है त्या पां एत्ते प्रशन वाचक चीन दे थां थे वेखणां की एनना विच्चों केडा नंबर आवेगा ता वेखदेया एनना नू एड करके वेखदेया आठ ते दो 10 10 ते 6 16 एस तरह एनना नू विच्चों करके वेखदेया 10 ते 15 15 ते 16 16 एवी 16 बन रहे है त्ये ए एस त्या जोड वी 16 बनना चाहिदा है 6 ते 4 10 ते एथे किन आणा चाहिदा जी 6 ओप्शन वेखदेया ओप्शन नंबर बी अपना कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन वाल चाल देयां हाँजी कोशन नंबर बाई दिता है 15 दिते परशन दी सिरीज नू पूरा करो हाँजी पहला दो दिता है फिर 8 फिर 10 ते आपम एथे कोशन मार्क दिता हाँदे विखणा है कि एननना विच्चों केडा नंबर आवेगा अजी पहला एना दोला नो वेक देया आपां 2,3,8 की में बनेया ते 2 दी जेकर आपां क्यूब करिये यानिकी 2 गुणा 2 गुणा 2 2 दूनी 4 ते 4 दूनी 8 यानिकी पहले नमबर दी क्यूब कार नाल दूजा नमबर आ रहे है इसी तरह ही आपां 10 दी वी क्यूब करके वेक देया 10 गुणा 10 गुणा 10 10 ती ये 9 ते 9 ती ये स्ताई उन वेक देया ओप्शन नमबर C जड़ा दिता हुए स्ताई ते कोशन मार्क दिता हां ते की आवेगा जी 27 ओप्शन नमबर B आप सोरी C आपना कोरेक्ट हो जावेगा चल देया जी नेक्स्ट कोशन वाल हांजी कोशन नमबर ते की दिता है जी हेड दिते चितर विच प्रशन चितर नूँ लबबो हांजे एस डायगराम नूँ अपमा नूँ एनना चारा विच ओ लबबन है ता फर्स्ट विच वेख देया की E बढ़ रही है जंआ ता हैस विच नहीं बन रही शेक़ंड ओप्शन विच वी नहीं बन रही नेक्स्ट कोशन दिता है, कोशन नमबर चोवी ते पच्ची विच दिते विकल्प विचों समंदित शाबद अक्खर संख्या दी चोन करो। कोशन दिता है, मचली पाणी ते पक्षी उस्तो बाद प्रशन वाचक चिन दिता है किये थे की आवेगा। हाँजी विचन दिता है समन्दे गाए, मचली दा समन्द हो ते पाणी नाल ते पक्षी 1 समन्द आपनद अपनद असन है, चार उप्षन ने 1 ते अकाश 2 दिता हवा, 3 दिता हवा, 4 ते 4 े आलना। हांजी सारे नुपता चल गया होएगा कि पक्षी दा जड़ा समन्ध होंद है वो आलेने नाल होंद है ओप्षन नमबर D अपना कोरेक्ट हो जावेगा चल दे हांजी नेक्स्ट कोशन वाल हांजी कोशन नमबर 25 दिता हो है जेकर D E नूँ पनताली लिख्या जावे तां B C नू की लिख्या जावेगा चार ओप्षन ने फर्स्ट हैगा जी चौनती सेकेंड ओप्षन हैगा तैई थर्ड ओप्षन हैगा चुपंजा ते फोर्थ हैगा जी तरताली हांजी वेखते हां D दा कोड किन्न होंदाजी A B C D 1 2 10 4 D दा कोड 4 होंदाजी ते E दा कोड होंदाजी 5 जानिके ए न दा कोड ही लिख्या गया है ते कोड किन्ना मनदाजी 15 इसे तरह बी ते सीधा कोड़ भी आपा निखना है ता किन ना बनेगा जी बी दा हुंदा जी दो ते सीधा हुंदा है तेन इसे तरह option number B आपना correct हो जावेगा 23 चल दें हाजी next question वाल हंजी उस तो बाद आपने कोड़ English दा पार्ट स्टार्ट हो गया जी कोशन की देता है कोशन नमबर 26 ते स्टाई complete the following sentences using appropriate articles हंजी अपना 26 तो स्टाई कोशन विच आर्टिकल फिल करने ने कोशन देता हुए जी I am dash university student आर्टिकल देते ने A am दा ते fourth option ने गया none of these किया हुएगा जी I am a university student option number A जड़ा अपना correct हो जावेगा चल दे हांजी next question one हंजी next question हैगा जी question number 27 हरीश्चंद्रा वाज dash honest king हंजी अपना पड़े आसी की जित्ते वी vowel sound आंदी होए vowel केड़े होने जी A I O U T E या फिर तुसी याद रखो की जित्ते वी उड़ा एड़ा ते ED दी sound आवे जिमेंकी honest honest नूँ आपके में लिखांगे honest जित्ते वी उड़ा आड़ा ED दी sound आवे उत्ते आपका N लाण तो एस कोशन दा option number second आपना correct हो जावेगा Harish Chandra was an honest king चल दें हाजी next question वाल हाजी next question दित्ता हो एए चूज़ दा correct परनावन फोर दी blanks शी हैज एन एपल डैश हैंड चार ओप्शन ने फरस्ट है His Hers Her Him तक की आवेगा जी शी हैज एन एपल इन हर हैंड option नंबर सी अपना correct हो जावेगा हर चल दें हाँ next question वाल हाजी question नंबर 3 दिता है choose the old one out हाजी एन चार ओप्शन आवेचवा पानू अलग चुनना है first option है गाजी left second option है गाए milkshake third option है गाए right ते fourth हे गाए forward हाजी तूसी वेखोंगे option नंबर A C अथे D तिन्नों direction ने ते अलग केड़ाएगा जी milkshake option नंबर B अपना correct हो जावेगा क्योंकि आपानू अलग ही दसना है जी चल दिया next question वाल हाजी next आपने कोल language आजी पंजाबी question नंबर 31 दिता है hate लिखे अशुद वाक दे अदार ते hate लिखे चार शब्दा विच्चों शुद वाक दे सही दानिशान लगाओ question दिता है जी mund कुडियां पढ़ दे हन इसनों आपाँ शुद करके लिखना है चार option ने first ने गए mundे कुडियां पढ़ दे हन second option दिता है जी मुंडे ते कुडियां पढ़ दे हन third option है गए मुंडे कुडियां पढ़ दियां हन ते fourth है गए मुंडे ते कुडियां पढ़ दियां हन ता इनना विच्चों शुद है गए option नमबर D मुंडे ते कुडियां पढ़ दियां हन option number D अपना correct हो जानद है चल दें on next question वाल हंजी question number 22 तक है हेट लिखे शबद दे अदार ते हेट लिखे चार शबदां विचों समानार्थक शबद दे समणे सही दा निशान लगाओ हंजी अपना दसन है पोन दा समानार्थक शबद चार option ने हवा तूड चक्खड दे हनेरी हंजी एस दा समानार्थक शबद होंदा जी हवा option number A अपना correct हो जानता है चल दें on next question वाल हंजी question number 33 तक है हेट लिखे शबद दे अदार ते हेट लिखे चार शबदां विचों विरोधी शबद ते सही दा निशान लगाओ हंजी अपन हनेरे दा विरोधी शबद दसन है चार option ने first गया हिमाईत second option गया हाडी third option गया हार ते fourth गया चानन हंजी हनेरे दा विरोधी शबद हो जावेगा चानन एस question दा option number D अपना correct हो जावेगा next question वाल चल दे हा question number चोंती दिता है गया जी हेट लिखे मुहावरे दे अर्थ दे अदार ते हेट लिखे मुहावरे यां विचों सही दे सामने सही दा निशान लगाओ हंजी मुहावरा दिता है फसाद दी जड चार option ने first गया सोने दा अंडा second option हेगा जी स्यापे दी नेन third option हेगा है सिर ना पेर ते fourth हेगा जी हड हरा हंजी आप अंदसना सी फसाद दी जड हंजी एस दा सही आंसर हो जावेगा option number B स्यापे दी नेन चल दे हाँ next question वाल question number 35 दिता है गया जी चरकी शबद दा सही पुलिंग की है चार option हेगा फर्स्ट हेगा चर्खा second option हेगा जी तागे third option हेगा पूया ते fourth हेगा सूद जी आप अंदसना है चरकी शबद दा सही पुलिंग ताइस दा सही पुलिंग हो जावेगा जी चर्खा option number A अपना correct हो जावेगा next question वाल चाल देया तो दोस्तो इसके बाद language हिंदी आ जाती है question number चत्ती दिया हुआ है हिंदी भाषा की लिपी कौन सी है हमारे पास चार option है पहला है रोमन second option है चित्र लिपी third option दिया है देवनागरी और fourth option है इनमे से कोई नहीं तो दोस्तो हमें बताना है हिंदी भाषा की लिपी कौन सी है तो हिंदी भाषा की लिपी होती है देवनागरी option number C हमारा सही हो जाएगा चलते हैं next question की ओर हमारा next question आता है मन चंगा तो डैश में गंगा लगोक्ती के खाली स्तान में क्या आएगा फिर सिर्पीट कर देता हूँ मन चंगा तो डैश में गंगा लगोक्ती के खाली स्तान में क्या आएगा चार option है पहला है स्वर्ग second option दिया है कठोती third option है केला आश और fourth है इनमे से कोई नहीं मन चंगा तो कठोती में गंगा तो इसका option नमबर B है जो सही हो जाएगा कठोती चलते हैं next question की ओर question नमबर 38 दिया हुआ है कौन सा प्राइवाची बिजली का नहीं है यानि कि इनमे से कौन सा बिजली का प्राइवाची नहीं है चार option है पहला है विदूत second option है चपल third option है दामिनी और fourth है छटा हमें बताना है कि इनमे से कौन सा बिजली का प्राइवाची नहीं है तो option नमबर B देखिए चपल तो ये option हमारा सही हो जाएगा चलते हैं next question की ओर question नमबर 49 दिया हुआ है मानव का विलोम शबद विलोम यानि की उलट शबद कौन सा है चार option है पहला है दानव second दिया है देखिए third option है राक्षष और fourth है पूर्ष तो मानव शबद का उलट शबद कौन सा होगा दानव इस question का option नमबर A हमारा सही हो जाता है चलते हैं next question की ओर तो दोस्तो हिंदी लेंग्वेज का last question दिया हुआ है चक्के छुडाना का अर्थ है चार option है किरकेट के खेल का एक नियम second option है हराना third option है घायल करना और fourth है परेशान करना हमें बताना है चक्के छुडाना का अर्थ क्या है तो चक्के छुडाना का अर्थ होता है हराना इस question का option number B हमारा सही हो जाएगा हंजी साथियो आज दे इस वीडियो नो एथिस माप्त कर देया आज दे मोग टेस्ट वी चापा एंटिटी दे सलेबस अंसार करंट फेर जीके जी एस इस तो इलावा मेंटल अबिल्टी तेल लेंग्वेज हिंदी पंजाबी ते इंग्लिश कवर किती है हंजी फ्रेंड जेकर तो आनू एवीडियो चंगी लगी है टेलिग्राम चेनल दा लिंक तो आनू आज दी एस वीडियो दे डिस्क्रिप्चन बोक्स वीच मिल जेगा मिल दे आजी नेक्स्ट वीडियो चे ओदों तक दे लाई टेक केर